हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस का जो त्रिकोणमिति का प्रश्नावली नंबर आठ डी है उसमें हम क्वेश्चन नंबर आज बाईस और तेईस को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। इसके पहले एक से लेकर इक्कीस तक सभी क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाया गया है और उन सभी वीडियो को अभी तक आप नहीं देखे हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका Link दिया गया है, वहां से जाकर आप इन सभी वीडियो को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जितने भी प्रश्न हैं आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो आपके नंबर जो क्वेश्चन बाईस है कि sec A plus tan A, अगले क्वेश्चन में one minus sine A equal to आपको प्रूव करना है कि कास ए होता है और इसी को यहाँ पे हम प्रूव करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको प्रूफ क्या करना है ये तो आप समझ गए होंगे और कैसे प्रूफ करना है आपको भली भांति समझ में आ गया होगा। देखिए, इसको प्रूफ करने से तात्पर्य है कि यहाँ पे हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। कौन सा पक्ष लेके चलेंगे फ्रेंड्स? लेफ्ट हैंड साइड। तो चलिए लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं यहाँ पे, लेफ्ट हैंड साइड। और सिंपल तरीका से ये एक मिनट में सॉल्व हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे लिखिए कि सेक ए प्रश्न आपका है, सेक ए टेन ए, अगले कोष्टक में है कि वन माइनस साइन ए, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है फ्रेंड्स, आपको कुछ करना नहीं। यहाँ पे क्या करना है कि सेक ए को क्या लिख सकते हैं, सेक ए को इसलिए कि आपको कास ए के रूप में लाना है तो इसलिए इसको चेंज करना पड़ेगा। तो सेक ए को लिख सकते हैं वन अपॉन कास ए। इसी तरह टेन को चेंज करके किस में लिख सकते हैं, साइन ए अपान कास ए। ये पता होना चाहिए फ्रेंड्स, तभी आप इन सभी सवालों को लगा सकते हैं। वन माइनस साइन ए, ठीक है, ये तो पहले से था। यहाँ पे देखिए जब आधार बराबर होता है तो घात जोड़ देते हैं, तो one plus sine A upon cos A, और अगले कोष्टक में क्या है कि वन माइनस साइन ए, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गुणा है अंश का अंश में, हर का हर में। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, तो ध्यान से देखिए, वन प्लस साइन ए एक कोष्टक में और अगले कोष्टक में क्या वन माइनस साइन ए। अभी तक यदि आप इसके प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो आपको पता चल गया होगा कि जब एक कोष्टक में कोई चीज़ प्लस होता है, अगले कोष्टक में माइनस होता है, उसका फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स। यहाँ पे लिख देते हैं एक बार और कि ए प्लस बी एक कोष्टक में है, अगले कोष्टक में ए माइनस बी है, इसका फार्मूला क्या होता है, यहाँ पे इसका फार्मूला होता है ए स्क्वायर बी स्क्वायर। ये फार्मूला आपको बहुत ज़्यादा बार बता चुके हैं। तो चलिए इसी फार्मूले के यहाँ पे हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे ए का स्क्वायर हो जाएगा, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर यानी sine square A upon cos एक एक में करेंगे तो क्या हो जाएगा, कास ए ही होगा। चलिए अभी तक आप पढ़े होंगे त्रिकोणमिति थोड़ा मोड़ा भी, तो आपको पता होगा कि one minus sine square A को क्या लिख सकते हैं। यदि नहीं पता है तो इस फार्मूले को भी याद रखें कि cos square A equal to one minus sine square, ये फार्मूला होता है, ये भी पता होना चाहिए, ठीक है, कि one minus sine square A जहाँ लिखा होता है कास स्क्वायर ए लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, cos square A upon cos A. ये कास दो बार है, यहाँ पे देखिए कास दो बार है, यहाँ कास एक बार है, तो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहाँ से कितना बचेगा, कास ए बच जाएगा, ठीक है, ऊपर दो बार था। ये जो कास ए बच रहा है यही आपको प्रूव करना था कास ए। यहाँ पे सवाल था आपका sec A plus tan A one minus sine A equal to cos A, यही प्रूव करना था जो कि यहाँ पे आपका आ गया। ये तब लिखेंगे आप लास्ट में left hand side equal to right hand side, ठीक है, और यहाँ पे बगल में लिख देंगे प्रूफ, ठीक है, प्रूफ लिख देंगे। तो फ्रेंड्स चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, और next question very very important है। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन है तेईस, one upon sec A minus tan A minus one upon cos A equal to सिद्ध करना है आपको one upon cos A minus one upon sec A plus tan A. ये उत्तर प्रदेश 2016 के एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है और आपके बोर्ड के एग्जाम में ये भी प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स इसको सॉल्व करते हैं और इसको भी सिंपल तरीका से ही सॉल्व करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने क्वेश्चन था, इसी को सॉल्व करना था कि one upon sec A minus tan A minus one upon cos A equal to one upon cos A minus one upon sec A plus tan A. और इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए फ्रेंड्स पहले यही लिखेंगे कि सॉल्व लिख लीजिए कि सॉल्व क्या करना है आपको, सॉल्व, और यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड। देखिए आपको प्रूव करना है कि दोनों पक्ष बराबर है, तो दोनों पक्ष को यहाँ पे लेके चलिए, तभी आप सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए friends one upon sec A minus tan A है और one upon cos A, one upon cos A minus one upon sec A plus tan A. तो यहाँ पे आपको करना क्या है, देखिए सवाल आप तभी लगा पाएंगे जब इसका अर्थ समझेंगे कि आपको करना क्या है। तो इसमें आपको करना क्या है कि one upon sec A minus tan A है और one minus sec A plus tan A, इन सबको एक पक्ष में कर दीजिए और one upon cos A one upon cos A को एक पक्ष में कीजिए, तभी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। और दोनों पक्षों को यहाँ पे बराबर दिखाना है। तो यहाँ पे पहले क्या लिखते हैं कि one upon sec A minus tan A, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ से minus one upon sec A plus tan A को पक्षांतर करेंगे तो माइनस है तो ये आके इस पर इस साइड क्या हो जाएगा, प्लस होगा, और ये होगा क्या, one upon sec A plus tan A, ठीक है। अगले देखिए वन अपन कास है, देखिए वन अपन कास है तो इसको इसी तरह उतारिए वन अपन कास है और इसको पक्षांतर कीजिए, माइनस है तो इस साइड आ गया तो क्या होगा, प्लस वन अपन कास है। सवाल लगाने से पहले फ्रेंड्स आपको उसका तात्पर्य समझ में आना चाहिए कि इस प्रश्न में आपको करना क्या है, तभी आप सवालों को प्रूव कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, अब यहाँ जैसे भिन्न का कोई सवाल सॉल्व करते हैं उसी तरह सॉल्व करना है। तो यहाँ पे इस इन सब का देखिए ये कोष्टक बना लीजिए, नहीं समझ में आ रहा तो एक कोष्टक बनाइए, इन सब का तिर्यक यानी कि एक एक गुणा इसमें कीजिए और एक का गुणा इसमें। जब एक का गुणा इसमें करेंगे तो कितना होगा, यहाँ पे करेंगे तो सेक ए, यहाँ प्लस है तो प्लस दीजिए, टेन ए कर दीजिए, ठीक है। और जब इसका गुणा इसमें करेंगे तो क्या होगा, plus sec A minus tan A हो जाएगा अपान। अब देखिए फ्रेंड्स अभी आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताए हैं कि जब एक कोष्टक प्लस होता है एक कोष्टक माइनस होता है वहाँ कौन सा फार्मूला लगाते हैं। देखिए यहाँ sec A minus tan A है, अगले कोष्टक में सेक ए प्लस टेन है। तो देखिए एक ला प्लस एक ला माइनस, तो जब एक ला प्लस और एक बार माइनस होता है तो कौन सा फार्मूला होता है फ्रेंड्स, यदि नहीं पता है तो एक बार और आपको बता देते हैं। ए प्लस बी हो और अगले कोष्टक में ए माइनस बी हो, ये क्या हो जाएगा, A square minus B square. ये फार्मूला आपको कई बार बता चुके हैं। देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर का मतलब है सेक, यानी sec square A minus tan square यानी टेन ए स्क्वायर हो गया। और यहाँ पे देखिए जब हर बराबर होता है फ्रेंड्स तो अंश को जोड़ देते हैं तो एक एक कितना हो जाएगा दो अपन कास ए अपन कास ए को क्या लिख सकते हैं, यानी कास ए ही होगा, इसलिए कि जब आधार बराबर है तो इसको कास ए ही लिखेंगे। चलिए फ्रेंड्स अगले स्टेप पे देखते हैं। देखिए टेन ए है टेन, यानी देखिए यहाँ सेक ए सेक ए तो प्लस प्लस है तो जुटेगा तो कितना हो जाएगा टू सेक ए होगा, टेन ए है टेन है तो प्लस माइनस होगा तो एक दूसरे कैंसिल आउट होगा अपान। अब देखिए sec square A minus tan square A, ये पता होना चाहिए कि सेक स्क्वायर यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ से देखिए सेक ए सेक ए जुटेगा तो टू सेक ए होगा और tan A minus tan A तो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ बता देते हैं कि sec square A minus tan square A हो तो उसका फार्मूला क्या होता है। फार्मूला देखिए त्रिकोणमिति यदि आपको अच्छे तरीके से लगाना है तो आपको फार्मूला पता होना चाहिए। यदि आपको त्रिकोणमिति अच्छे तरीके से लगाना है तो sec square A minus tan square A equal to one होता है। देखिए यहाँ पे एक बार फार्मूला आपको दिखा देते हैं कि sec square A minus tan square A जहाँ पे लिखा होता है वहाँ पे वन लिख सकते हैं। यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, वन लिखेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स टू अपान कास, तो कास को जब ऊपर ले जाएंगे तो क्या लिख सकते हैं, टू सेक ए लिख सकते हैं। देखिए कास को जब इसका अपोजिट क्या ऊपर ले जाएंगे तो सेक हो जाएगा।
और देखिए जब एक का भाग दो में, इतना में देंगे तो इतना ही होगा, टू सेक ए ही होगा, टू सेक ए करिए इजकल टू कीजिए टू सेक ए कीजिए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स दोनों पक्ष आपस में लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो गया, यही आपको प्रूफ करना था। तो यहाँ लिख सकते हैं left hand side equal to right hand side, यही आपको प्रूफ करना था। यहाँ आप लिख दीजिए प्रूफ्ड। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स, तो इस तरह की वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.